हेलो बच्चों, आज मैं आपको सुनाऊँगी Khargosh aur Kachhue की कहानी। एक घने जंगल में Khargosh रहता था, जिसे अपने तेज दौड़ने पर बहुत घमंड था। उसे जंगल में जो दिखता वो उसी को अपने साथ दौड़ लगाने की चुनौती दे देता। दूसरे जानवरों के बीच वो हमेशा खुद की तारीफ करता और कई बार दूसरों का मजाक भी उड़ाता। एक बार उसे एक कछुआ दिखा। उसकी सुस्त चाल को देखते हुए Khargosh ने कछुए को भी दौड़ लगाने की चुनौती दी और कहा, क्यों भैया, दौड़ लगाओगे मेरे साथ? कछुए ने भी Khargosh की चुनौती मान ली और बोला, ठीक है भैया, जैसा तुम कहो, और दौड़ लगाने के लिए तैयार हो गए। जंगल में सभी जानवर कछुए और Khargosh की दौड़ देखने के लिए जमा हो गए। अब दौड़ शुरू हो गई। Khargosh तो तेजी से दौड़ने लगा और कछुआ अपनी धीमी धीमी चाल से आगे बढ़ने लगा। थोड़ी दूर पहुँचने के बाद Khargosh ने पीछे मुड़कर देखा तो उसे कछुआ कहीं दूर दूर तक दिखाई नहीं दिया। तो Khargosh ने सोचा, कछुआ तो अभी बहुत धीरे धीरे चल रहा है और उसे यहाँ तक पहुँचने में काफी वक्त लग जाएगा, क्यों ना थोड़ी देर मैं आराम ही कर लेता हूँ। ये सोचकर वो एक पेड़ के नीचे आराम करने लगा। पेड़ के नीचे सुस्ताते सुस्ताते कब उसकी आँख लग गई उसे भी पता नहीं चला। उधर कछुआ हमारा धीरे धीरे और बिना रुके लक्ष्य की तरफ पहुँच गया। उसकी जीत देखकर बाकी जानवरों ने तालियाँ बजाना शुरू कर दी। तालियों की आवाज सुनकर Khargosh की नींद खुली और वो दौड़कर जीत की रेखा तक पहुँचा, लेकिन तब तक कछुआ तो पहले ही जीत चुका था। अब हमारा Khargosh पछताने लगा और उसने हाथ जोड़कर कछुए से माफी मांगी और कहा, भैया मुझे माफ कर दो, मुझे लगा कि तुम तो बहुत धीरे-धीरे आओगे, लेकिन ये मेरे नासमझी थी। तो बच्चों, हमें इस कहानी से क्या सीख मिली? हमें इस कहानी से ये सीख मिली, जो धैर्य और हिम्मत से काम करता है जीत उसी की होती है, और जो खुद पर या अपने कार्य पर घमंड करता है उसका घमंड कभी ना कभी टूटता जरूर है।